नमस्ते भाई, कैसे हैं आप लोग? और आप और मैं, मैं कैमरे के आगे से और आप कैमरे के पीछे से पढ़ाई में गणित सीखने के लिए, आतंक मचाने के लिए तैयार हैं। ये हमारी Concept King series की पहली फर्स्ट लाइव क्लास है और आप बड़ी उत्सुकता के साथ दिल वाली इमोजी फेंक फेंक के आ रहे हैं पढ़ने के लिए। बहुत बढ़िया, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आप जो भी हम यहाँ पे एक सवा घंटे पढ़ेंगे वो आपका बहुत मजेदार होगा और आपका पढ़ाई का एक कीमती समय होगा और आप यहां से बहुत कुछ सीख के जाएंगे और बहुत ही सिंपल देसी भाषा में। तो Concept King series में जो हम पहली चीज आज शुरू करने वाले हैं वो है खुद series, arithmetic progression, geometric progression, harmonic progression, समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी, हरात्मक श्रेणी। ठीक है भाई, काफी सारे लोगों को लगता है कि इससे क्वेश्चन नहीं आते, कम आते हैं, लेकिन चुपके से एग्जामिनर चुपके से कि आपको पता भी ना चले और पेपर में क्वेश्चन डाल भी देता है और बच्चों से ज्यादातर हो भी नहीं पाता। और ssc cgl के अलावा सीएचएसएल में, सीपीओ में, दिल्ली पुलिस में और स्टेट एग्जाम में, खासकर टीचिंग के एग्जाम में, इवन कैट एमबीए के पेपर में, सीडीएस की परीक्षा में, हर एक में इससे सवाल आते ही। number system का एक अभिन्न हिस्सा है। वैसे तो आपने नौवीं पास कर ली, दसवीं भी, ग्यारहवीं भी, बारहवीं भी, आप ग्रेजुएट भी हो गए, कुछ लोग तो पोस्ट ग्रेजुएट भी हो चुके हैं, कुछ लोग पीएचडी भी कर रहे हैं और गवर्नमेंट जॉब सभी को चाहिए। फिर वो आके पूछते हैं सर ये बताओ ap क्या है। नब्बे परसेंट आपके बोर्ड के एग्जाम में है, पिताजी ने लड्डू भी बांटे हैं आपके लिए, हमारे लौंडे के नब्बे परसेंट आए हैं। और क्लासरूम में पूछता है सर ap क्या है, पहले तो ये भला बताओ। तो बड़ा दुख होता है, पर कोई बात नहीं, मेरे नसीब में आप ही लोग हो, आप ही से काम चलाऊंगा और मेहनत से पढ़ाऊंगा। ठीक दोस्त, हम्म, पढ़ने के लिए तैयार? आग मचा दो, फैला दो। मैंने पहले बोला एक कंसेप्ट एक दिन, छोटे कंसेप्ट होंगे तो चार पांच कंसेप्ट एक दिन में निपटाएंगे। ठीक है, पहले मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि होता क्या है, फिर हम उस पर बेस्ड सीक्वेंस वाइज सवाल करेंगे। सवाल प्रीवियस ईयर भी होंगे और कुछ एक नए सवाल भी होंगे अलग अलग एग्जाम्स के। ठीक है ना, तो ये जो है सारे एग्जाम्स का मिक्सचर आपको देखने को मिलेगा। समझ में आया? तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, शॉर्ट में इसको ap बोलते हैं, हिंदी में इसको अंक गणितीय श्रेणी या समांतर श्रेणी भी बोलते हैं। अब इसका क्या मतलब है बच्चों? देखिए, सीरीज जिसमें बहुत सारी संख्याएं लिखी हुई हों, एक ऐसी सीरीज जिसके किन्हीं भी दो लगातार जो संख्या लिखी हुई है उनका अंतर बराबर रहे। एक ऐसी श्रेणी कि उसमें लिखी हुई जो लगातार संख्याएं हैं उनका डिफरेंस सेम रहे। नहीं समझ में आई ना बात, मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूं हर चीज को दोस्तों, मैं आपको एग्जाम्पल, ठीक है भाई, बुक का पेज नंबर कहां से आएगा?
हाँ 74, पेज नंबर 74 पे लिखा हुआ है, देखिएगा मेरे दोस्तों आपके सामने यहां पर यह है एक समांतर श्रेणी। जैसे मैंने आपके सामने कुछ नंबर लिखे हैं 7, 11, 15, 19, 23। तो किसी भी सीरीज में जो सबसे पहला नंबर लिखा है उसको हम बोलते हैं फर्स्ट टर्म। क्या बोलते हैं बच्चों उसको? फर्स्ट टर्म, प्रथम पद। फर्स्ट टर्म हिंदी में हम इसको कहते हैं प्रथम पद, और हम लोग इसको ए से डिनोट करते हैं। इसका नाम क्या देते हैं? ए। अब ये 7, 11, 15, 19, 23 आपको दिखाई दे रहा है। अच्छा, 7 से 11 कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है। 11 से 15 कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है। 15 से 19 कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है। 19 से 23 कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है। अगला क्या होगा? अगला भी बच्चों 4 ही ज्यादा होगा। 23 में 4 जोड़ेंगे तो अगला नंबर क्या आएगा? 27। तो आप देख रहे हैं कि किन्हीं भी दो लगातार टर्म का जो डिफरेंस है वो सेम है, बराबर है मेरे प्यारे भाई, 4 4 4 4 4 4 4। तो ये जो सेम डिफरेंस है मेरे प्यारे बच्चों, इसको हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, क्योंकि डिफरेंस हर जगह बराबर है, या फिर हिंदी में हम लोग इसको सार्वांतर बोलते हैं, सार्वांतर। तो यहां आपको कॉमन डिफरेंस कितने का मिल रहा है? 4। फर्स्ट टर्म प्रथम पद को ए से डिनोट करते हैं मेरे प्यारे भाई, जो कि 7 है। सभी को दिखाई दिया? यस और नो बोलो। अच्छा, अगर हम थोड़ी टेक्निकलिटी में जाएं तो फर्स्ट टर्म को हम, टर्म मतलब टी, फर्स्ट टर्म को टी वन बोलते हैं, सेकंड टर्म को मेरे दोस्तों हम टी टू लिख देते हैं। आप हमारी बात को समझे? आप बोलोगे हाँ जी सर। तीसरे टर्म को बेटा हम टी थ्री लिखते हैं, चौथे टर्म को हम टी फोर लिखते हैं, पांचवें टर्म को हम टी फाइव लिखेंगे। तो भाई अगर मैं आपसे ये कहूं कि एनथ टर्म को क्या बोलेंगे भाई, जो जो नंबरिंग है उसी हिसाब से करते जाएंगे। तो इस सीरीज का जो एनवा पद होगा हम उसे टी एन से डिनोट करेंगे। तो जब भी आपके सामने लिखा जाए टी एन तो आप समझ जाओगे एनवा पद, एनथ टर्म। फर्स्ट टर्म थोड़ा प्यारा होता है, इसलिए पहला बच्चा जैसे प्यारा होता है तो उसको हम ए भी बोल देते हैं, स्मॉल ए। ये बात सभी बच्चों को समझ में आई। तो सबसे पहले मैंने आपको यह समझाया कि सीरीज होती क्या है एग्जाम्पल से। अब मेरी बात को सुनिएगा मेरे दोस्तों, बड़े प्यार से समझिएगा। अगर मैं इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म की बात करूं, है भाई सर 500 लौंडे जुड़ चुके हैं, 5000 लौंडे जुड़ चुके, पानी पी लीजिए, जल ग्रहण करेंगे आपके साथ। हर हर महादेव। चलिए इधर देखिएगा मेरे दोस्तों, देखो प्यारे बच्चा क्या कह रहे थे हम, तुम मुझे जबरदस्ती मत घसीटा करो, पढ़ाने पे ध्यान दो और तुम पढ़ने पे, ठीक।
अगर किसी समांतर श्रेणी का पहला पद ए है और कॉमन डिफरेंस सार्वांतर डी है तो सीरीज क्या होगी बच्चों, जवाब दीजिए। पहला पद तो ए है, अगला क्या होना चाहिए मेरे दोस्तों, डी एक्स्ट्रा होना चाहिए, ए प्लस डी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, भाई डी जुड़ जाएगा, आप बोलोगे हाँ जी सर। तीसरा टर्म क्या होगा, फिर से डी जोड़ेंगे, ए प्लस डी में डी जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ए प्लस टू डी। अगला क्या होगा मेरे प्यारे भाई, तो अगला आप बताओगे सर, अगला जो अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं बताइएगा कि इस सीरीज का अगला टर्म क्या होगा, तो आप कहोगे सर जी अगला टर्म होगा यहां पर ए प्लस टू डी में फिर से डी जोड़ेंगे, ए प्लस थ्री डी आप बोलोगे, और इसी तरीके से सीक्वेंस आगे चलता चला जाएगा। तो आप देख रहे हैं डी का डिफरेंस है A, A plus D, A plus two D, A plus three D. देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं इस सीरीज का एनथ टर्म क्या होगा, एनवा पद क्या होगा, तो जरा मुझे जवाब दीजिएगा, बहुत प्यार से समझिएगा। पहले पद में डी नहीं आ रहा, पहले पद में क्या है, डी आता ही नहीं है मेरे दोस्तों। दूसरे टर्म को देखो, डी में किससे गुणा है, एक से गुणा है। तीसरे टर्म को देखो, डी में किससे गुणा है, दो से गुणा है। चौथे टर्म को देखो, डी में किससे गुणा है, तीन से गुणा है, एक नंबर कम से गुणा हो रही है। दूसरे टर्म में किससे गुणा है, दो माइनस एक से। तीसरे टर्म में किससे गुणा है, तीन माइनस एक से। चौथे टर्म में किससे गुणा है, चार माइनस एक, तीन से। तो एनथ टर्म में किससे गुणा होनी चाहिए मेरे प्यारे भाई, एक नंबर कम, एन माइनस वन से। तो कोई रटने वाली बात नहीं है, हर चीज जो है वो बिल्कुल बेसिक परिभाषा से पैदा हुई है हर चीज। पहला टर्म ए है, अगला ए प्लस डी होगा क्योंकि कॉमन डिफरेंस डी है, तो देखो डी में किससे गुणा हो रही है, एक, एक का मतलब है दो माइनस वन। तीसरे टर्म में दो डी है, दो का मतलब है थ्री माइनस वन। चौथे टर्म में थ्री से गुणा है, फोर माइनस वन। तो एनथ टर्म में किससे गुणा होगी, एन माइनस वन से। क्लियर है, समझ में आया? तो हम ये कहना चाहते हैं किसी भी समांतर श्रेणी का अगर आपको एनथ टर्म निकालना है मेरे प्यारे भाई, तो a plus n minus one into D होगा। क्लियर? ये फॉर्मूला कंसेप्ट आ गया, मस्त समझ में आ गया आप लोगों को। आप बोलोगे जी सर, अगर मैं आपसे कहूं कि किसी सीरीज में टोटल टर्म ही एन है, कुल पदों की संख्या ही एन है, अगर किसी सीरीज कोई समांतर श्रेणी ऐसी है कि उसमें कुल संख्या ही मेरे दोस्तों आपके सामने एन है, तो जो एनवा टर्म होगा वो आखिरी टर्म होगा। अरे भैया एक लाइन खड़ी हुई है, लाइन में एन आदमी लगे हुए हैं, तो जो सबसे एनवा आदमी होगा वो आखिरी आदमी होगा। यानी कि मेरे दोस्तों अगर टोटल टर्म सी एन है तो जो एनवा टर्म है मेरे प्यारे भाई ये क्या बन जाएगा, ये लास्ट टर्म होगा मेरे प्यारे भाई। और लास्ट आदमी को भी बड़ी प्रायोरिटी दी जाती है मेरे दोस्तों।
लास्ट टर्म को हम स्मॉल एल से डिनोट कर देते हैं। तो पहले पद को हम ए से लिखेंगे, लास्ट टर्म को हम एल से लिखेंगे। तो ये लास्ट टर्म निकालने का फंडा यहां से आ गया। मुझे लगता है हर एक भाई को समझ में आया, जिसको नहीं समझ में आया अब वो थोड़ा सा बैठ कर रो लो, क्योंकि इसके अलावा तो अब कोई रास्ता नहीं है। इससे बढ़िया तो ना आपको नौवीं में पढ़ा है ना दसवीं में। आगे चलें, मुझे लगता है ये बात सभी भाइयों को अच्छी तरीके से समझ में आई है। ध्यान समझिएगा, यहां पर सेम यही बात लिखी गई है मेरे दोस्तों कि किसी भी सीरीज का जो एनथ टर्म है वो a plus n minus one into d होगा। A, a plus d, a plus two d, a plus three d, और लास्ट टर्म को हम एल लिखते हैं मेरे प्यारे भाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब हम बात करेंगे मेरे दोस्तों अगले कंसेप्ट की तरफ। ध्यान से समझिएगा मेरे प्यारे भाई, बड़े प्यार से। अगर किसी समांतर श्रेणी का लास्ट टर्म एल है तो लास्ट टर्म निकालने का फंडा क्या है? A plus n minus one into d. आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, हम आपकी बात को समझ गए। क्या इसमें कोई तकलीफ है? नहीं, कोई भी तकलीफ नहीं है। बड़े प्यार से समझिएगा। क्या आप मुझे इस पे सवाल करके बता सकते हैं? ये बताओ जरा। मैंने आपको कंसेप्ट समझाया, उसी कंसेप्ट पे आपको पहला सवाल लूंगा, फिर अगला कंसेप्ट समझाऊंगा, उस पे सवाल लूंगा। बताइएगा। सवाल कभी सीधा सीधा नहीं आता। बोला है which terms of an arithmetic progression, आपके सामने एक समांतर श्रेणी दी है, इसका कौन सा पद एक सौ सैंतीस है? सर आप लोग हम जैसे स्टूडेंट की आगे कट ऑफ में क्यों नहीं मदद कर रहे? कट ऑफ काय की, काय की कट ऑफ? अच्छा कट ऑफ बढ़ाने में मदद तो कर रहा हूं मैं, कहां से कहां कट ऑफ ले आए, देखो नब्बे परसेंट पे पहुंचा दी एसएससी की। <laughs> चिंता ना करो जी। आपके सामने समांतर श्रेणी दी है तो मेरा सवाल आपसे है बच्चा पार्टी, ये समांतर श्रेणी का सबसे पहला सवाल है, इससे नीचे का सवाल नहीं बनता, ठीक है। कौन सा पद एक सौ सैंतीस होगा? तो एक सौ सैंतीस मैंने मान लिया एनवा टर्म है, एनवा। तो आप मुझे बताओ फर्स्ट टर्म यहां पे कितना दे रखा है आपको? पहला टर्म तो दो है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पे पांच का गैप है, दो से सात पांच ज्यादा है, सात से बारह पांच ज्यादा है, बारह से सत्रह पांच ज्यादा है, तो कॉमन डिफरेंस यहां पर फाइव है। आपको यह पता लगाना है कि एक सौ सैंतीस कौन सा टर्म है। मैंने माना एनवा टर्म है, तो एनथ टर्म क्या होता है? A plus n minus one into common difference d. Common difference कितना है मेरे प्यारे बच्चों? पांच। यही है, आप बोलोगे हाँ जी सर। दो जब इधर आएगा एक सौ सैंतीस में से दो घटाओगे एक सौ पैंतीस हो जाएगा। कैसे टाइम आ गया देखो, कितना बराबर n minus one into five. अब देखो पांच से एक सौ पैंतीस कितनी बार कट जाएगा, सत्ताईस बार। माइनस वन जब इधर आएगा तो जुड़ जाएगा सत्ताईस प्लस एक अट्ठाईस, तो n का मान अट्ठाईस आ गया, यानी कि एक सौ सैंतीस इस सीरीज का ट्वेंटी एटवां टर्म होगा। आप फॉर्मूला पता है तो ही आप ये कर पाओगे, अदरवाइज इस पूरी सीरीज को लिख के आप चेक करने का समय आपके पास नहीं है। बोलो भाई साहब, क्या आपको हमारी बात समझ में आई? ये बात तो सभी को समझ में आ गई होगी ना। <laughs> इतनी आसान सी बात थी। आगे चलते हैं मेरे दोस्तों नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। अच्छा, ये आगे चले, यहां पे ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, इसी में आपको समझाता हूं। हमने आपके सामने क्या बोला कि अगर किसी सीरीज का लास्ट टर्म आपको निकालना है तो ये होगा। मेरे प्यारे भाई, मैं आपसे पूछूं कि एक समांतर श्रेणी में कितने पद होंगे, पदों की संख्या क्या होगी, कैसे पता लगाएंगे मेरे प्यारे भाई, जवाब दीजिएगा। अगर प्यारे स्टूडेंट्स ए को इधर ले आए तो ये हो जाएगा L माइनस ए बराबर, ये क्या है मेरे दोस्तों, n minus one into D. यही है, आप बोलोगे हाँ जी सर। भाई साहब इस d को यहां से छुटाओ तो नीचे आ जाएगा भाग में, जो चीज गुणा में है वो बटे में आ जाएगी, तो ये माइनस वन, माइनस वन जब इधर आएगा पॉजिटिव हो जाएगा, तो L minus A upon D plus one. आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं, एक पैसे का इसमें डाउट नहीं है। अगर आप ध्यान से सुनोगे बच्चा पार्टी तो आपको पता चल गया, किसी भी समांतर श्रेणी में अगर आपको यह पता लगाना है कि उसमें कितने पद हैं, पदों की संख्या कितनी है, तो आपको कुछ नहीं करना, लास्ट टर्म में से फर्स्ट टर्म आपको घटाना है, last term minus first term upon common difference, जो भी आपका कॉमन डिफरेंस है उससे भाग करेंगे। बच्चे गलती ये कर देते हैं कि वो एक जोड़ना भूल जाते हैं, आपको एक जोड़ना पड़ेगा, प्लस वन। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सही समझ में आया, टन टना टन टन। जैसे मैं आपसे ये पूछने लगूं, सबसे आसान सवाल पूछूंगा आपकी जिंदगी का, ये बताओ चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस और ये जा रहा है यहां तक मेरे दोस्तों तिरानवे तक, ये कितनी गिनती लिखी हुई है आपके सामने? चौंतीस से लेके तिरानवे तक कितनी ये गिनती लिखी हुई है? ठीक है भाई, एक तो ये है कि आप गिन लो चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस। दूसरा आप मुझे बताओ, देखो ये लगातार गिनती भी तो समांतर श्रेणी है, एक एक का अंतर नहीं है बच्चा, one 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 के गैप पे हैं। आप बोलोगे हाँ जी सर, लगातार इवन नंबर सम संख्याएं दो दो के गैप पे होते हैं, वो भी समांतर श्रेणी है। लगातार ऑड नंबर विषम संख्याएं दो दो के गैप पे होती है, ये भी समांतर श्रेणी है। तो लास्ट टर्म में से फर्स्ट टर्म घटाओगे, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। कॉमन डिफरेंस एक का है, आप बोलोगे हाँ जी सर, हालांकि एक से भाग लिखने की जरूरत नहीं थी, लेकिन एक जोड़ना भी पड़ता है मेरे प्यारे भाई। अच्छा थर्टी फोर है, क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर, एक जोड़ना भी पड़ता है तो कितना आ गया? 60 आ गया। ये टोटल 60 गिनती आपके सामने लिखी हुई है, समझ में आया? तो लगातार गिनती काउंट करनी हो तो आखिरी में से पहली घटाओ और एक जोड़ दो, 60 गिनती है। ये तो मैंने बड़ी टुच्ची बात पूछी, पेपर में इतना नहीं आता, पेपर में सवाल आता है भाई साहब ये वाला करो। How many terms are there in the AP, ये सब प्रीवियस क्वेश्चन है, ठीक है भाई। आपके सामने समांतर श्रेणी लिखी हुई है, इसमें कितने पद हैं? पहला पद तो 7 है, 7, 13, 19, आखिर में 205। लास्ट टर्म क्या है? 205। पहला टर्म क्या है? 7। कॉमन डिफरेंस कितने का है? आप कहोगे सर यहां पे 6 6 का, 7 से 13 6 ज्यादा है, 13 से 19 6 ज्यादा है, कॉमन डिफरेंस है 6। तो इस सीरीज में कितने टर्म है भाई साहब जवाब दीजिएगा। तो आप कहोगे, अब देखो दिमाग में करा करो, लास्ट टर्म में से फर्स्ट टर्म घटाएंगे तो 205 में से 7 घटाओ दिमाग में, 198, 198 आ गया। कॉमन डिफरेंस कितने का है? 6, 6 से भाग करेंगे और प्लस 1, तो 6 से 198 कितनी बार जाएगा? 33 बार। और 33 में जब एक जोड़ेंगे तो कितना आ गया बच्चा पार्टी? 34। तो इस सीरीज में स्टूडेंट कितने टर्म है? 34 टर्म है। समझ में आया? बच्चा कह रहा जहर कंसेप्ट, अरे भाई अभी तो कुछ भी जहर नहीं हुआ, तुम लोग पहले ही पीने लगे, इसमें तो कुछ भी नहीं है। It's a basic concept. आगे चलते हैं मेरे दोस्तों। अब ये तो होगी पदवद काउंट करने का। आ, अगली चीज आती है और आखिरी चीज भी यही आती है कि किसी समांतर श्रेणी में मेरे प्यारे भाई उसका योग कैसे निकालेंगे। समांतर श्रेणी आपके सामने दी हुई है, उसमें काफी सारे पद होंगे, उनका योग आपसे एग्जामिनर पूछता है योग कैसे निकालेंगे। जल्दी बेसिक से आपको कंसेप्ट सिखाता हूं, मजा आ जाएगा मेरे प्यारे भाई। मैं आपके सामने संख्या लिख लेता हूं मेरे दोस्तों, ए 9 13 और कितने का है, 4 4 ले लेते हैं ना, ठीक है, 17 21 25। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, समझ में आ गया। तो ये क्या है बच्चों, एक समांतर श्रेणी है, समांतर श्रेणी। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही। मैं आपको एक टेक्निक और बताना चाहता हूं, किसी भी समांतर श्रेणी में स्टार्टिंग से पहला और आखिरी से पहला, स्टार्टिंग से पहला और आखिरी से पहला जोड़ो, स्टार्टिंग से दूसरा और आखिरी से दूसरा जोड़ो। अब ये तो बीच में आ गया ना, इसका तो कहीं लेंगे ही नहीं मेरे प्यारे भाई, ये बराबर होगा। स्टार्टिंग से एनथ टर्म और आखिरी से एनथ टर्म का योग करेंगे, हमेशा बराबर आएगा। स्टार्टिंग से पहला प्लस आखिरी से पहला जोड़ेंगे, ये भी 34 है। स्टार्टिंग से दूसरा आखिरी से दूसरा जोड़ेंगे, ये भी 34 है। ये सीरीज अगर आगे भी बढ़ाई जाए तो स्टार्टिंग से तीसरा आखिर से तीसरा उनको जोड़ेंगे तो भी 34 आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सवाल इस कंसेप्ट से बहुत इजीली हो जाते हैं।
आप लोग जानते हैं मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे भाई, मैं अगर आपसे पूछूं बताओ जरा इन संख्याओं को जोड़ के क्या आएगा मेरे दोस्तों, इन संख्याओं का जोड़ क्या होगा मेरे प्यारे भाई, योग। आपके सामने मैंने कुछ संख्याएं लिखी है, मैं आपसे पूछता हूं इनका योग क्या होगा मेरे प्यारे भाई। एक तो रास्ता यह है कि आप इनको बच्चे की तरह जोड़ो, बालक की तरह जोड़ो, लेकिन हम ये बात कहना चाहते हैं कि किसी भी समांतर श्रेणी का अगर आप एवरेज निकालेंगे, औसत, औसत क्या होता है भाई, ये पांच संख्याएं हैं, इन सभी को जोड़ो, पांच की पांच संख्याओं को, और पांच से भाग लगाओ, तो जो आएगा वो औसत कहलाता है। किसी भी समांतर श्रेणी का जो एवरेज होता है वो बिल्कुल बीचों बीच की संख्या होती है। जो नंबर बिल्कुल बीचों बीच में होगा मेरे प्यारे भाई, वो समांतर श्रेणी का एवरेज होता है। Average, middle number is average. किसी भी समांतर श्रेणी में जो बिल्कुल बीच में टपक गया वही उसका औसत हो गया मेरे दोस्तों। और औसत जो होगा मेरे प्यारे भाई क्या होगा, First term plus last term बटे दो, first term plus last term बटे दो मेरे प्यारे भाई, दिखाई दे रहा है नौ प्लस पच्चीस चौंतीस बटे दो, या फिर स्टार्टिंग से दूसरा प्लस आखिरी से दूसरा बटे दो। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई समस्या नहीं है। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आई। तो आपको अगर इस सीरीज का योग निकालना है मेरे प्यारे भाई, कितनी संख्याएं? पांच संख्याएं, पांच संख्याओं का योग निकालना है, तो औसत क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों? तो आप कहोगे सर पहला टर्म नौ है, आखिरी पच्चीस है, औसत होगा पहले और आखिरी को जोड़ के आधा कर दीजिए कि समांतर श्रेणी है, ये आ गया औसत। ये संख्याएं हैं कितनी? पांच संख्याएं, तो पांच से गुणा कर दो मेरे दोस्तों, तो क्या ये डायरेक्ट इन सभी का योग नहीं आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर योग तो आ गया, मजा आ गया दोस्त। तो नौ प्लस पच्चीस चौंतीस, चौंतीस बटे दो सत्रह, और सत्रह की पांच से गुणा करेंगे पिचासी, तो ये पिचासी इनका योग आ गया। आपको बालक की तरह जोड़ने की जरूरत नहीं है। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूं मेरे दोस्तों, आपने कभी इस बात को गहराई में जाके नहीं सोचा होगा कि अगर आपके पास एक समांतर श्रेणी इस प्रकार से लिखी हुई है, A, A plus D, A plus two D, और ये चलती जा रही है, आखिरी में मेरे दोस्तों जो है वो लास्ट टर्म है, लास्ट टर्म ही आपका एनथ टर्म है, लास्ट टर्म ही जो है वो आपका एनथ टर्म है। इस सीरीज में टोटल एन ही टर्म है। अगर मुझे मेरे दोस्तों इस सीरीज में कितने पद हैं? एन पद हैं, एन पद हैं। अगर मुझे इस सीरीज के एन पदों का योग निकालना है मेरे प्यारे भाई, तो मैं कैसे निकालूंगा? तो आप कहोगे सर ये एक समांतर श्रेणी है, काहे को टेंशन ले रहे हो। एस का मतलब होता है सम, एन लिख रहा हूं मतलब एन पदों का सम। क्या होगा मेरे प्यारे भाई? तो आप निकालो एवरेज। एवरेज क्या आएगा? पहला नंबर प्लस आखिरी नंबर, पहले और आखिरी को जोड़ के आधा कर दीजिए, ये हो गया इस सीरीज का एवरेज औसत। इस सीरीज में कितने पद हैं? टोटल एन पद हैं, एन से गुणा कर दीजिए मेरे दोस्तों, तो यही आ गया मेरे दोस्तों एन पदों का योग। आज तक तोते की तरह रट लिया, तुमको पता भी था कि कारण क्या है।
यही फॉर्मूला पढ़ा है ना आप लोगों ने कि किसी भी समांतर श्रेणी के n पदों का योग निकालना है, n int n बटे दो a प्लस एल, n बटे दो a प्लस एल। बोलो हाँ कि ना? n बटे दो first term plus last term कहां से आया? एवरेज के कंसेप्ट से आया था भाई साहब ये, ठीक है। अगर आपको समझ में आया तो लाइक करो मेरे दोस्त। ये बच्चा बड़ा गुस्सा हो रहा है, कह रहा है सर टेलीग्राम पे पीडीएफ विद सॉल्यूशन दिया करो। अच्छा ठीक है मनीष कुमार, मान लिया आपकी बात, ठीक है, ठीक है भाई। हम दो तीन लोग ही काम करने वाले हैं, पचास लोगों की टीम नहीं बिठाई है भाई हमने, पर कोशिश करूंगा मैं दूंगा आपको, चिंता ना करें। आप बोलोगे सर अगर एलवा पद ही ना पता हो, लास्ट टर्म ही ना पता हो तो कैसे करेंगे? तो आप जानते हैं कि किसी समांतर श्रेणी में अगर एन ही पद है तो जो लास्टवां टर्म होगा वो एनथ टर्म होगा, और एनथ टर्म की वैल्यू मैंने आपको निकालना सिखाया है a plus n minus one into D. बोलो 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 बोलो। अगर मेरे प्यारे बालक मैं यहां पे एल की जगह, सुनना मेरी बात को, अगर हम यहां पर एल की जगह क्या रख देंगे, ये रख सकते हैं, है भी, एल की जगह ये रख सकते हैं a plus n minus one into D. आप बोलोगे हाँ जी सर रख सकते, आपका राज है, मोदी जी से आपके डायरेक्ट कांटेक्ट है। तो एन बटे दो, तो आप मुझे बताओ ब्रैकेट में क्या आ गया, ए प्लस ए हो गया बच्चों two a, a plus a two a हो गया, और ये क्या बचा n minus one into D. यही है बड़का वाला फॉर्मूला रट्टाबाज। आज आपको समझ में आया कि किसी भी समांतर श्रेणी का अगर आपको फर्स्ट टर्म पता है, कॉमन डिफरेंस पता है, और आपको अगर उसके n पदों का योग निकालना हो, सम ऑफ n टर्म्स निकालना हो, तो क्या कंसेप्ट लगेगा? तो आप कहोगे सर कंसेप्ट है n बटे दो two a plus n minus one into D. बोलो हाँ, समझ में आया भाई साहब? ठीक है भाई, यहां पे ये मैंने सारी बातें लिखी हुई हैं, आप इसको देख सकते हैं बड़े ही प्यार से। <clears throat> ठीक है, और भी इसमें बहुत ही गहरी जानकारी है, जिस सवालों के शॉर्टकट भी इस, मैंने यहां पे दिए हुए हैं। ठीक है बच्चों, जैसे ये रहा सम का formula n by two a plus l, n by two two a plus n minus one into D. लेकिन कहां से आया हमने आपको वो भी समझाया। अब क्या सवाल करने के लिए तैयार हैं? अगर आप इस पे बेस सवाल कर सकते हैं तो जरा मुझे करके बताइएगा जरा बच्चों, इस सवाल का क्या आंसर है। बनाओ, इसमें पानी करो यार। <clears throat> अरे मजा आया तो अब वीडियो को एक बार लाइक जरूर करें भाई सारे लोग। If you are enjoying then do करिंग लाइक विद योर अंगूठा।
आपके सामने एक सीरीज दी है, बताओ इसमें पदों की संख्या क्या है यदि इसके पदों का योग 300 है। इस सीरीज के अगर सम 300 है तो बताइए इस सीरीज में कितने टर्म्स हैं, जवाब देंगे जंबूरे, बताओ। तो आप कहेंगे सर जी ये सब क्या है, डरावना लग रहा है। आप जानते हैं कि सीरीज का जो पहला टर्म है वो 20 है। अब आप कहो सर ये सीरीज तो बड़ी अटपटी सी लग रही है। बेटा ये समांतर श्रेणी है, 20 से 19 सही 1/3 कितना कम है? तो आप कहोगे सर 2/3 कम है भाई। अच्छा 19 सही 1/3 में से 18 सही 2/3 कितना कम है? 19 से 18 घटाएंगे 1 आएगा, 1/3 में से 2/3 माइनस 1/3, 1 माइनस 1/3 यानी कि मेरे दोस्तों ये 2/3। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पे मेरे दोस्तों जो कॉमन डिफरेंस है बच्चे वो माइनस दो बटे तीन है कॉमन डिफरेंस। समझ में? कॉमन डिफरेंस क्या होता है मेरे प्यारे भाई कि किसी भी टर्म में से उसके पिछले वाले टर्म को घटा दो, एनथ टर्म में से उसके पिछले वाले टर्म को माइनस कर दो। है भाई बताओ क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो यहां पे जो कॉमन डिफरेंस है वो माइनस दो बटे तीन है। इससे आपको देख के डरना नहीं, 19 से एक बटे तीन में से 20 घटाएंगे मेरे प्यारे भाई तो माइनस टू बाई थ्री आएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो फर्स्ट टर्म 20 है, कॉमन डिफरेंस माइनस दो बटे तीन है। पूछा है इस सीरीज में कितने टर्म है यदि इसके पदों का योग मेरे प्यारे भाई 300 है। तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं दोस्त, ध्यान से समझिएगा। अभी अभी आपको कंसेप्ट समझाया एक सेकंड पहले, दिख रहा है कंसेप्ट, केवल आपको इसमें वैल्यू लिखना है, ठीक है भाई। तो आप जानते हैं कि 300 क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों, n by two bracket में टू ए। टू ए का मतलब क्या है बच्चों, पहला टर्म 20 है, 20 दूनी 40 प्लस एन माइनस वन, और कॉमन डिफरेंस कितना आएगा मेरे प्यारे भाई यहां से माइनस का दो बटे तीन। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, ऑस्कर गोज टू you. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 2 से 40 अंदर 2 से काट लेंगे ना, 20 बार चला जाएगा और ये आपका एक बार चला जाएगा, ठीक है भाई। तो 300 कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चों, तो आप कहोगे सर इक्वल टू एन, यहां पे हम लोग एलसीएम लेंगे, जब 3 की 20 में गुणा होगी 60 और ये माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा 61। 3 की जब मेरे दोस्तों यहां पे और ये प्लस एन रहेगा मेरे दोस्तों, ठीक है ना, minus n, sorry minus n. ये बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर। कैची गुणा करेंगे 3 की 20 में 60 हो जाएगा, माइनस वन माइनस वन ये प्लस वन हो जाएगा, तो 60 और एक इकसठ, माइनस वन की एन में गुणा करेंगे माइनस एन। तो ये आपके सामने क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। अगर बच्चों आप इसको सॉल्व करेंगे तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, द्विघात समीकरण।
या तो आप इस क्वाड्रिक इक्वेशन को सॉल्व करो या फिर बच्चों इसको ऑप्शन से सेटिस्फाई कराओ, ऑप्शन से। अच्छा ये बटे तीन है ना, बटे तीन, ये जो बटे तीन है इसकी इधर भी गुणा होगी तो ये हो जाएगा तीन सौ तिया नौ सौ, नौ सौ हो गया। तो भाई मेरे या तो आप इसको क्वाड्रिक को सॉल्व करो या फिर ऑप्शन से संतुष्ट कराओ, जो ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा वो आंसर होगा। बटे तीन है ना, तीन की इधर गुणा होगी, तीन सौ तीन नौ सौ। और दिमाग में कैलकुलेशन करने की आदत डालिएगा, क्या 25 सेटिस्फाई करता है? एन की जगह 25 रखूंगा और 61 माइनस पच्चीस कितना होता है 36, और हर कोई जानता है कि 25 गुणा छत्तीस नौ सौ, पच्चीस सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं एन की जगह 36 रखूंगा तो 36 गुणा 61 में से 25 घटाएंगे तो 36 आता है, तो 36 गुणा 61 में से आप मेरे दोस्तों 36 घटाएंगे तो 25 आएगा, तो 36 गुणा 25 ये भी 900। तो दोनों ही सेटिस्फाई कर रहा है, 25 भी और 36 भी। तो इस सवाल का जो आंसर है सी ऑप्शन है। मतलब ये एक स्पेशल सीरीज है, चाहे इसके 25 पदों का योग निकालो चाहे इसके 36 पदों का योग निकालो, दोनों का योग ही 300 आएगा मेरे प्यारे भाई। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर। ठीक है दोस्त, अगर कभी भी ऐसी कुछ सिचुएशन फंस जाए तो डोंट सॉल्व क्वाड्रिक इक्वेशन। जब आपके सामने ऑप्शन है तो ऑप्शन का सहारा लगाओ ना। ये तो आपने कर लिया है, यहां से एन की गुणा करेंगे द्विघात समीकरण नहीं सॉल्व करना, दोनों ऑप्शन 25 भी सेटिस्फाई कर रहा है 36 भी, तो ये दोनों ही आंसर हैं। समझ में आया? बहुत प्यारा सवाल था, हर बच्चे को क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं बच्चों अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर चौथा, और इतना प्यारा सवाल आपने जिंदगी में पहले नहीं किया होगा। 2017 मेंस के पेपर में बच्चों ये सवाल आया था और उस टाइम के हिसाब से बच्चों को कठिन लगा था वो कि पहली बार ऐसा क्वेश्चन आया था। अब ये अतरंगी सी सीरीज है, लेकिन आपसे इनके डरना, आपसे आपको इनसे डरना नहीं है। बोला यदि a बराबर वन माइनस दस प्लस तीन माइनस बारह प्लस पांच माइनस चौदह, ठीक है भाई, प्लस सात माइनस होना चाहिए भाई यहाँ पे, प्लस सात माइनस समथिंग, इस तरीके से चलता जाएगा। इस, ये साठ पदों तक है। तो आपसे पूछा है a का मान क्या है, a की वैल्यू क्या है, ये आपके सामने सवाल है। देखो अगर आप यहां पे ध्यान से देखेंगे बच्चों तो दो दो सीरीज चल रही हैं, ये कुछ पैटर्न तो लग नहीं रहा। एक तो ये चल रहा है एक से तीन, तीन से पांच, पांच से सात, आप बोलोगे हाँ जी सर दो दो बढ़ता जा रहा है। एक ये लग रहा है कि सर दस से बारह, बारह से चौदह, फिर चौदह से आगे सोलह होगा, ये भी दो दो बढ़ता जा रहा है। तो बच्चे क्या करते हैं, नाइन्टी परसेंट बालक इन दोनों सीरीज को पकड़ लेते हैं और दोनों को अलग अलग सॉल्व करते हैं, बस वही काम खराब। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि ऐसे सवाल को सेकंड्स में उड़ा दोगे। जब भी दो या तीन को मिक्स किया जाए तो भाई उनको प्यार करवा दो। अगर मैं दो दो टर्म को प्यार करवाऊं तो ध्यान से देखिएगा, वन माइनस दो कितना आएगा, माइनस का नौ।
कितने पदों का योग निकालना है? साठ पदों का। तीन माइनस बारह कितना आएगा बच्चों? माइनस का नौ। हर दो टर्म को मिला के ध्यान से देखो, पांच माइनस चौदह कितना आएगा? माइनस का नौ। आगे भी मेरे दोस्तों यहां पे सोलह होने वाला था, सात माइनस सोलह भी कितना आएगा? माइनस का नौ। हर दो दो टर्म को मिला के बच्चों कितना आएगा? माइनस का नौ आएगा, हर दो दो टर्म को मिला के। अच्छा, इस सीरीज में टोटल टर्म कितने थे? साठ टर्म थे। दो दो का पेयर बना दोगे तो जोड़े कितने बनेंगे? तीस। यानी कि माइनस नौ माइनस नौ माइनस नौ कितनी बार आएगा? तीस बार आएगा। तो योग कितना होगा? माइनस का दो सौ सत्तर। इस सवाल का आंसर है डी ऑप्शन। मजा आया? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बताइएगा, ये जो सवाल है, कल मैंने आपको सीएचएसएल के क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे ना, बेस्ट सवाल सीएचएसएल 2022 के, उसी में एक ऐसा सवाल था, बस मैंने उसको थोड़ा सा चेंज कर दिया है, ठीक है, मैंने थोड़ी अपनी और क्रिएटिविटी लगाई है। बताइए जरा, फाइंड, इस सीरीज का मान निकालो मेरे प्यारे भाई, निन्यानवे टर्म्स तक। जवाब दीजिएगा, बहुत ही खतरनाक है, आपके सामने खतरनाक सी सीरीज दी है। इसमें कितने टर्म है बच्चा? निन्यानवे टर्म्स है। निन्यानवे टर्म्स तक का आपको योग निकालना है। तो प्लस माइनस प्लस आपको दिख रहा है। देखो बच्चे सोचेंगे तीन तीन सीरीज है, पांच से सात, सात से नौ ऐसे चल रहा है। दूसरी भी पकड़ लोगे, ऐसी बात नहीं है मेरे दोस्तों। आठ से ग्यारह तीन का गैप है, ग्यारह चौदह तीन का गैप है। अच्छा तीसरी भी दिखाई देगी, ध्यान से सुनेगा। तेरह से सत्रह चार का, सत्रह से इक्कीस चार का, तीन तीन सीरीज यहां पे चल रही हैं। पर हमने अभी आपको क्या ट्रिक सिखाई, सीएचएसएल के पेपर में ऐसा सवाल आया था, पर वो इसका इजी वर्जन था। कंसेप्ट यही है मेरे प्यारे बच्चों कि तीन तीन सीरीज चल रही है तो तीन तीन टर्म्स को प्यार करवाओ मेरे दोस्तों। आप यहां पर ये बताओ कितना हो गया, अगर मैं इन तीनों को मिलाऊंगा तो पांच और तेरह अठारह माइनस आठ दस, ये दस हो गया। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। आप मुझे बताओ ये कितना हो गया, बताइएगा। सात माइनस ग्यारह ये माइनस चार, सत्रह में से चार घटाएंगे मेरे दोस्तों तेरह, ये तेरह हो गए। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं। आप मुझे बताइए ये वाला इक्कीस नौ तीस, तीस माइनस चौदह मेरे दोस्तों कितना हो गया सोलह, यही आगे चलता जाएगा। तो आप कहोगे सर ये तो खुद ap बन गई, ये तो खुद समांतर श्रेणी बन गई, दस तेरह तीन का गैप, तेरह सोलह तीन का गैप, ये तो फिर से समांतर श्रेणी बन गई। अगर इस सीरीज के निन्यानवे टर्म्स थे इस वाली सीरीज में, हमने तीन तीन लोगों को आपस में बिठा दिया, ठीक है, तीन तीन लोगों को आपस में बिठा दिया, तो ये जो सीरीज बन के आएगी इसमें तो निन्यानवे बटे तीन तैतीस टर्म ही रह जाएंगे। अरे तीन तीन लोगों का जोड़ा बनाओगे, निन्यानवे टर्म्स आपके पास हैं तो तैतीस टर्म रह जाएंगे, यानी कि आपको केवल ये निकालना है। और तो बेसिक सवाल बन गया बच्चा, समांतर श्रेणी का योग निकालना अभी समझा है, तैतीस टर्म्स का एन बटे दो ब्रैकेट में टू ए, टू ए का मतलब मेरे प्यारे भाई दस दूनी बीस प्लस एन माइनस वन, तैतीस माइनस वन बत्तीस। कॉमन डिफरेंस कितने का, यहां पे तीन का कॉमन डिफरेंस है तो मल्टीप्लाई बाई तीन। तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि तैतीस गुणा कितना आएगा मेरे दोस्तों, बत्तीस तिया छियानवे प्लस बीस एक सौ सोलह, एक सौ सोलह को दो से भाग करेंगे तो अट्ठावन, तैतीस गुणा अट्ठावन आएगा मेरे प्यारे बच्चों, और एंड में तीन अट्ठे चौबीस चार आएगा। ये उत्तर है। केवल इकाई का अंक मैच कर लेंगे। हैं, मजा आया कि नहीं आया? केवल आपको ये सीखना, इसको तो सभी बच्चे कर लेंगे। अब सीएचएसएल में सवाल आया, देखो मैंने उसको मॉडिफाई करके कितना अच्छा सवाल बनाया, रेलेवेंट है और फ्यूचर में एग्जामिनर मेरी वीडियो देखेगा तो फिर से ऐसा ही बनाएगा, समझे कि नहीं? आगे चलते हैं, ठीक है। ये बताइएगा, ये वाला सवाल आया बेटा सीजीएल 2022 के प्री में, बता दो इसको, कर दो, बहुत सारे हैं, अरे कोई दिक्कत नहीं, बच्चे मौज ले रहे हैं ना, बस समझ में आ रहा है ना सबको, एक घंटे ही पढ़ाएंगे बस जितना होएगा। सौ स्क्वायर माइनस नौ स्क्वायर प्लस अट्ठानवे स्क्वायर माइनस सत्तानवे स्क्वायर प्लस छियानवे स्क्वायर माइनस पचानवे। आप कहोगे सर एक प्लस एक माइनस वो भी स्क्वायर में कैसे करें, तंग कर रखा है इसने। देखिए हर कोई बालक इस बात को जानता है कि A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी, ये एल्जेब्रा का कंसेप्ट है, पर यहां पे इस्तेमाल होगा और बिना इसके सवाल नहीं होगा। आप कहोगे हाँ जी सर अब हमें आपकी बात पकड़ में आई, हम देख पा रहे हैं। आप बच्चों हमें ये बताओ स्टूडेंट्स ये क्या है, तो आप कहोगे सर ये A square minus B square है, सौ स्क्वायर माइनस निन्यानवे स्क्वायर। अगर मैं इसको देखूंगा तो ये क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे सर ये होगा A plus B into A minus B, A plus B into A minus B ये होगा। और आपको नहीं लगता प्यारे बच्चे है भाई A plus B into A minus B कि ये जो ए माइनस बी, ये जो सौ माइनस निन्यानवे, ये तो एक बन गया, ये तो एक बन गया, और एक की किसी में गुणा करते रहो क्या फर्क पड़ता है, यानी कि इसका मतलब केवल सौ प्लस निन्यानवे है, समझे? तो बिल्कुल डिट्टो इसी प्रकार से आपने ऑब्जर्व कर लिया। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा मेरे दोस्तों 98 प्लस 97। आप बोलोगे हाँ जी सर मतलब तो इसका यही होगा फिर, ठीक है ना, A square minus B square A plus B गुणा A minus B, A minus B one हो जाएगा। बिल्कुल प्यारे भाई इसी प्रकार से इसका मतलब क्या होगा, तो आप कहोगे सर इसका मतलब होगा फिर से ए प्लस बी यानी कि छियानवे प्लस पिचानवे, और ये सीक्वेंस चलता ही चला जाएगा, रुकने वाला नहीं है, रोक सको तो नहीं रुकेगा। और आखिर में क्या है, बारह स्क्वायर माइनस ग्यारह स्क्वायर, तो इसका मतलब मेरे दोस्तों बारह प्लस ग्यारह होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। आखिरी में मतलब क्या होगा बच्चों, बारह प्लस ग्यारह। तो यानी कि एक्चुअल में सवाल ये था और आपको ये बना के दे दिया। कितना दुष्ट है एग्जामिनर, और आपको इसको जोड़ना है। तो आपको नहीं लगता ये तो सीधी सीधी गिनती है, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह है और कहां तक सौ आ रही है। मुझे केवल गिनतियां जोड़नी है। ये भी समांतर श्रेणी है, एक एक का गैप है। अच्छा ये गिनती है कितनी, जवाब दो। ग्यारह से लेके सौ तक कितनी गिनती होती है? अभी सिखाए नब्बे। लास्ट में से फर्स्ट टर्म घटाएंगे, एक जोड़ेंगे, नब्बे गिनती टोटल है मेरे प्यारे भाई। तो आपको मेरे दोस्तों नब्बे पदों का योग निकालना है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। समांतर श्रेणी एवरेज क्या होगा, फर्स्ट टर्म है ना, फर्स्ट प्लस लास्ट, सौ प्लस ग्यारह बटे दो। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा ना। N by two A plus L, N by two A plus L. या फिर आप वो भी कह सकते हैं कि ये नब्बे टर्म्स हैं, एवरेज क्या होगा, first term plus last term बटे दो। तो नब्बे टर्म्स हैं, एवरेज से गुणा कर दो, मतलब एक ही हुआ, तो दो से नब्बे पैंतालीस बार जाएगा। तो बच्चों हर कोई जानता है कि पैंतालीस गुणा एक सौ ग्यारह इस सवाल का आंसर है। ठीक है, नौ का मल्टीपल भी होगा, देखो एंड में तो पांच आएगा। ठीक है बच्चों, नौ से ये वाला ऑप्शन तो नहीं कटेगा, ये उत्तर है। प्री का सवाल एक सिस्टमेटिक वे में मैं आपको समझा रहा हूं, सारे बच्चे इसको पकड़ पाए हैं, यस और नो करके बता दीजिएगा। क्लियर सभी भाइयों को? आगे चलते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक है, ये देखो ये कोई सवाल नहीं है, ये एग्जाम्पल है जो बच्चों को करवाना बहुत जरूरी है, दिमाग खुलता है। देखिएगा, find the sum of all two digit number which when divided by five leaves a remainder two. दो अंकों की उन सभी संख्याओं का योग जरा निकालो जिन्हें पांच से भाग करने पर शेषफल दो रहता है। दो अंकों की ऐसी कितनी संख्याएं मेरे दोस्तों जिनको पांच से भाग करें मेरे प्यारे भाई तो शेषफल दो आना चाहिए। आप जानते हैं कि ऐसी संख्याएं कितनी हैं? ऐसी तो अनंत संख्याएं। सपोज मेरे दोस्तों आपका क्वोशंट जो है वो के है, जो भागफल जाएगा वो के जाएगा, तो संख्या की जो स्टैंडर्ड फॉर्म होगी वो ये होगी मेरे प्यारे भाई। इस रूप में लिखी हुई जितनी भी संख्याएं पांच से भाग करो हमेशा दो रिमाइंडर आएगा, लेकिन आपको दो दो अंकों की लेनी है। तो के की जगह दो रखूंगा तो दो पंजे दस दूनी बारह, बारह को पांच से भाग करो दो आता है, के की जगह तीन रखूंगा, तीन पंजे पंद्रह दो सत्रह, के की जगह मेरे दोस्तों चार रखूंगा, चार पंजे बीस और दो बाईस। ये सभी वो संख्याएं आती चली जाएंगी मेरे प्यारे भाई जो पांच से भाग करके दो शेषफल देंगी। और सबसे आखिरी में कौन सी होगी? मुझे दो अंकों की रखनी है, सौ से छोटी रखनी है, तो सबसे आखिरी में कितना होगा मेरे दोस्तों? बीस तो रख नहीं सकता, बीस रखूंगा तो तीन अंकों की हो जाएगी उन्नीस, उन्नीस पंजे पिचानवे और दो संतानवे। ये आ गया मेरे प्यारे बच्चों। तो ये वो सभी संख्याएं हैं जिनको जरा पांच से भाग दें तो दो शेषफल बचता है। आप बोलोगे हाँ जी सर ये हुई ना बात, कोनो तकलीफ नहीं है इसमें, ठीक है। बारह सत्रह बाईस, आपको इन सब का योग निकालना है। योग तो आप निकाल लोगे, जरा मुझे बताओ ये संख्याएं हैं कितनी, कितनी संख्याएं मेरे प्यारे भाई? पांच पांच का गैप है, कितनी संख्याएं? तो लास्ट टर्म में से फर्स्ट टर्म आप घटाएंगे, पांच से भाग करेंगे और ये प्लस वन यानी कि सत्रह और एक अठारह, तो ये अठारह संख्याएं हैं टोटल। सवाल इतना भी बन सकता है कि कितनी संख्याएं, अठारह संख्याएं, इनका योग आपको निकालना है तो एन बटे दो A plus L, A plus L का मतलब first term plus first term plus last term. आप बोलोगे हाँ जी सर, बारह प्लस सत्तानवे कितना हो गया? एक सौ नौ, एक सौ नौ, दो से अठारह मेरे प्यार भी नौ बार चला गया, तो नौ सौ इक्यासी सवाल का आंसर है नाइन एट्टी वन। सभी बच्चों को समझ में आया? ठीक है भाई, आसान सी बात थी, इसमें कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। ये देखो एक और सवाल है आपके सामने मेंस दो हज़ार सत्रह के पेपर का, number system ap जो मिक्स करके ये सवाल है भाई जी। सौ और चार सौ के बीच उन सभी नेचुरल नंबर का योग बताओ जो तेरह से डिविजिबल है। और ऐसे सवाल आते हैं, ठीक है, ये और ये एक ही फैमिली के सवाल है, ये वाला और ये वाला। जैसे ये देखो सौ और चार सौ के बीच वो सभी नेचुरल नंबर का योग बताओ जो तेरह से कटती हैं। तेरह से कटने वाली वो ही संख्याएं लेनी है जो सौ से चार सौ के बीच में हो, और फिर आपको उनका योग भी निकालना है। तो आप तेरह का पहाड़ा तो सब बालक जानता ही है ना, सौ से बड़ा तेरह से कटने वाला नंबर कौन सा? एक सौ चार, तेरह अट्ठे एक सौ चार मेरे दोस्तों, तेरह सत्ते इक्यानवे होता है। अगला क्या होगा? तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, तेरह दुसाम एक सौ तीस। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ये वो सभी संख्याएं मेरे प्यारे भाई जो तेरह से कटने वाली हैं। और चार सौ से छोटा लेना है, चार सौ से जस्ट छोटा तेरह से कटने वाला नंबर कौन सा है? जवाब दो। चार सौ से जस्ट छोटा, दिमाग में सोचिएगा कौन सा नंबर ऐसा है जो तेरह से कटता है। तो आप कहोगे सर तेरह तिया उनतालीस होता है, एक जीरो लगा देते हैं तीन सौ नब्बे।
सोचना पड़ेगा आपको, आप वो नहीं करोगे कि 400 को 13 से भाग दो, हैं, 10 शेषफल बचा फिर वो घटाओ, इतना समय नहीं होता इंसान के पास। 390 आ गया, आपको इन सब का योग निकालना है, कर लोगे या मुझे करवाने की जरूरत है? तो आपको पहले तो ये काउंट करना पड़ेगा कि ये संख्याएं कितनी है मेरे दोस्तों। तो लास्ट टर्म में से फर्स्ट टर्म घटाएंगे मेरे प्यारे भाई, और कॉमन डिफरेंस यहां पे 13 का ही मिल रहा है, और ये आपका हो जाएगा प्लस वन। 390 में से 104 घटाने मत लगा करो, यहीं पे कट जाता है 30 है मेरे दोस्तों, और ये 8, 30 माइनस 8 22, और एक 23 टर्म्स है मेरे दोस्तों, 23 टर्म्स। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ये 23 संख्याएं आपके सामने लिखी हुई हैं। और शॉर्ट में बताता हूं, ध्यान सुनेगा, इतना करने की जरूरत नहीं है। अगर आप थोड़ा लॉजिकली सोचना शुरू कर दें, ये 13 का पहाड़ा है 8 बार, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह का पहाड़ा है 9 बार, और आखिर में 13 का पहाड़ा गया है 30 बार, तेरह तिया उनतालीस। तो 8 और 30 के बीच में कितने का गैप है? 22 का। 22 से एक ज्यादा होती है संख्या, 23 संख्याएं हैं ये, ऐसे सोचिएगा। तो आपके सामने जो संख्याएं हैं मेरे प्यारे भाई कितनी है? 23 संख्याएं हैं, और मुझे इनका योग निकालना है। तो योग क्या आएगा? एन बाई टू ब्रैकेट में A plus L. A plus L का मतलब first term plus last term. तो 390 में जब 104 जोड़ेंगे तो 494 हो गया। ठीक बच्चों, कोई तकलीफ नहीं। और 2 से 494 काटेंगे तो 247, 23 गुणा दो सौ सैंतालीस, तीन सत्ते इक्कीस आएगा मेरे दोस्तों। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि एक यूनिट डिजिट जो आएगा वो 1 आएगा, 1। समझ में आया भाई? आप बोलोगे हाँ जी सर आया। उसके बाद दो ऑप्शन में आप फंस गए। अब आपके पास या तो सीधी सीधी गुणा कर लो, या फिर मेरे प्यारे भाई यहां पे डिजिटल सम आप लगा लो तो ज्यादा बेटर है। तो डिजिटल सम मैं लगा लेता हूं, 3 2 5, 5 चौक 20, 2 आ गया मेरे दोस्तों डिजिटल सम। और यहां पे 6 5 11, 2 डिजिटल सम है। जिन बच्चों को डिजिटल सम की ही जानकारी नहीं है वो हमारी छोटी सी वीडियो सर्च करें यूट्यूब पे डिजिटल सम, तो ऐसी जो कैलकुलेशन एड में फंसती है वो आप सेकंड में निपटा सकते हो बिना गुणा करे। आपको केवल सवाल का जल्दी आंसर लाने से मतलब है, वो कैसे भी आए, साम दाम दंड भेद, बात खत्म। अदरवाइज आप सीधी गुणा कर लो, किसने रोका है? हैं? दाम की बात, कौन सा दाम? <laughs> आगे चलें। ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई, ये ये सब लेटेस्ट सवाल हैं प्री के। <laughs> बताइएगा। द सिक्स्थ एंड, अरे बोला है यदि किसी समांतर श्रेणी का छठवां पद 19 है, सत्रहवां पद 96 है, तो 25वां पद बताओ। बहुत जबरदस्त सवाल है और ऐसे सवाल परीक्षा में भर भर के आते हैं, ध्यान से सुनेगा। आप जानते हैं कि मैंने मान लिया ये सवाल तब तक सॉल्व नहीं होगा जब तक आपको फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस ना पता हो, तब तक ये सवाल सॉल्व नहीं होने वाला। अब ध्यान सुनेगा, सीरीज का छठा टर्म क्या होता है मेरे दोस्तों? तो आप कहोगे सर ए प्लस पांच डी, ये होगा छठा term, a plus six minus one पांच होता है, इसकी वैल्यू सवाल में 19 दे रखी है। सीरीज का सत्रहवां टर्म क्या है? तो आप कहोगे सर ए प्लस सोलह डी, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, और उसकी वैल्यू सवाल में आपको 96 दे रखी है। आपसे पूछा है सीरीज का 25वां पद, ठीक है भाई, तो आपको 25वां पद आपसे पूछा है मेरे प्यारे भाई। अब ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, क्लियर लॉजिकली समझिए। अगर आप इसमें से इसको घटाओ मेरे प्यारे भाई तो आपको नहीं लगता 16 माइनस पांच ग्यारह डी आएगा, और इसमें से इसको घटाओ मेरे दोस्तों तो कितना आएगा, 77 आएगा। तो आप जानते कि कॉमन डिफरेंस कितना आ गया, 7, ग्यारह सत्तीस सतहत्तर। आपको निकालना है 25वां पद, तो 25वां पद क्या आएगा, ए प्लस चौबीस डी, पच्चीस माइनस एक चौबीस होता है। अब बच्चे क्या करेंगे, अब यहां से फर्स्ट टर्म निकालेंगे, कॉमन डिफरेंस तो पता चल गया, फर्स्ट टर्म निकालेंगे, इतना टाइम थोड़ा ना है आपके पास। आप लॉजिकली ढूंढ सोचो, मेरे पास ए प्लस सोलह डी ऑलरेडी है, मुझे चौबीस डी चाहिए, तो जरूरत किसकी है, 16 से अगर 24 पे जाना है तो जरूरत किसकी है, आठ डी की जरूरत है मेरे दोस्तों, आठ डी की। तो मैं इसमें आठ डी ऐड कर दूंगा। आप अगर डी का मान 7 है तो आठ डी कितना होगा, 56, तो 96 में मैं केवल 56 ऐड करूंगा मेरे दोस्तों, कितना आ गया, एक सौ बावन, वन फिफ्टी टू इस सवाल का आंसर है भाई मेरे। समझ में आया? ये सॉल्यूशन हर एक जनता को समझ में आया होगा, फर्स्ट टर्म निकालने की जरूरत नहीं है, लेकिन इस सॉल्यूशन को करना क्राइम है ना। तो ये आपको केवल किताबों में देखने को मिलेगा और आपको अपने कॉपी में देखने को मिल रहा होगा। इस वक्त आपको खुद सोचना चाहिए कि एक समांतर श्रेणी का छठवां पद 19 है, सत्रहवां पद 96 है, तो छठवें से सत्रहवें में पहुंच रहे हो, डिफरेंस कितने का है, 11 टर्म का, तो 11 डी बढ़ गया होगा मेरे दोस्तों, 11 डी बढ़ा होगा कि नहीं बढ़ा होगा? छठवें पद और छठवां पद 19 से सत्रहवां पद 96 है, तो कितना गैप कितने का है, 11 का, तो कॉमन डिफरेंस 11 बार बढ़ा होगा। बढ़ा कितना है, 19 से 96 हुआ 77 बार, तो कॉमन डिफरेंस मेरे दोस्तों 7 आ गया। आप बोलोगे हाँ जी सर ये दिमाग में कर सकते थे, ये लिखने की जरूरत क्या थी। अब आप कहोगे सर हमको तो 25वां पद निकालना है। आप बताओ अगर मुझे 25वां पद निकालना है मेरे पास सत्रहवां पद ऑलरेडी है, सत्रहवें पद से पच्चीसवें पे जाना है, तो आप मुझे बताओ कितना कॉमन डिफरेंस बढ़ेगा? अगर सत्रह से पच्चीसवें पद पे आपको छलांग मारनी है, आठ आगे आपको जाना है, तो कॉमन डिफरेंस मेरे दोस्तों सात नहीं बढ़ जाएगा सात बार। अगर आपको ये देखो फर्स्ट टर्म आपको पता है मेरे दोस्तों, फर्स्ट टर्म, तो अगला टर्म क्या आएगा, डी जोड़ के आएगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे जी सर। आपको तीसरा टर्म पता है मेरे प्यारे भाई, तो फर्स्ट टर्म में दो डी जोड़ के आएगा। समझ में आ रहा है? ठीक है बच्चे। तो मेरे प्यारे भाई आपको यही तो बात समझनी कि अगर आपको सत्रहवां टर्म पता है, पच्चीस में आपको कूदना है, तो कितना कॉमन डिफरेंस यहां पे आपका सात बार जो है, सॉरी आठ बार, सॉरी आठ बार, सॉरी सॉरी एट टाइम्स बढ़ जाएगा। सत्रह से पच्चीस में आपको पहुंचना है तो कॉमन डिफरेंस आठ बार जोड़ जाएगा। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ सर, पच्चीस और सत्रह का डिफरेंस कितना है, आठ। तो यहां पे सत्रहवां पर डायरेक्ट छियानवे दे रखा है, कॉमन डिफरेंस कितने का है बेटा, सात का, सात अट्टे छप्पन, छियानवे में जब आप छप्पन जोड़ेंगे तो एक सौ बावन आ गया डायरेक्ट। समझ में आया? ये लिखना भी क्राइम है, ये सारी बात आप दिमाग में कर सकते थे। मजेदार है, ठीक है। ये धीरे धीरे आप प्रैक्टिस से करोगे। समझ में आया? हम्म, जब आप प्रैक्टिस करोगे ना लगातार तो धीरे धीरे आपके पास ये जनरेट होगी धीरे धीरे। ठीक है भाई, अभी ये आप एक दिन में राजा बन जाए ऐसा नहीं है, जो आपने बेसिक सॉल्यूशन किया वही सही है आज के हिसाब से। देखिए दो सवाल मुझे आपको और बताने हैं, ये वाला करना जरा। अगर आपको मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। कितने बच्चों का माइंड इतना डेवलप हुआ कि ये सवाल खुद से कर पाए? एक समांतर श्रेणी के पहले पच्चीस पदों का योग पांच सौ पच्चीस है, अगले पच्चीस पदों का योग सात सौ पच्चीस है, कॉमन डिफरेंस क्या है? This is one of the best question. और जो बच्चे केवल फॉर्मूले के चक्कर में पड़े रहते हैं कि एपीआई दे फॉर्मूला दे फॉर्मूला, फॉर्मूला कुछ नहीं होता, ऑल इज लॉजिक। कम से कम फॉर्मूला लगा के सवाल किए जा सकते हैं अगर आप लॉजिक डेवलप करो। एक समांतर श्रेणी के पहले पच्चीस पदों का योग पांच सौ पच्चीस है, इसका मतलब क्या है कि T1 से लेके T1 पहला टर्म, T2 दूसरा टर्म, T1 से लेके अगर आप पच्चीसवें टर्म तक जोड़ोगे तो पांच सौ पच्चीस आता है। यह बात बोली गई है पहली लाइन में। दूसरी लाइन पे बोला अगले पच्चीस पदों का योग सात सौ पच्चीस है। अगले पच्चीस कौन से होंगे? छब्बीस से लेके छब्बीसवां, सत्ताईसवां, अट्ठाईसवां और आखिर में कौन सा जाएगा मेरे दोस्तों, पचासवां। अगले पच्चीस टर्म ये हो गए, इनका योग मेरे दोस्तों सात सौ पच्चीस है। आपको बताना है कॉमन डिफरेंस क्या है। कॉमन डिफरेंस जवाब दीजिएगा मेरे दोस्तों, कॉमन डिफरेंस।
आपको नहीं लगता कि अगर मैं इसमें से मेरे दोस्तों इसको घटाऊं, सिंपल सी बात तो प्यार से नहीं कर सकते क्या आप लोग? 26वें टर्म में से पहला टर्म घटाओगे, 26वें टर्म और पहले टर्म में कितने की आग लगी हुई है बीच में? 25, यानी कि कॉमन डिफरेंस कितनी बार आया होगा? 25 बार आया होगा कॉमन डिफरेंस। बात समझे कि नहीं समझे? बोलो हाँ। पहले पद से अगर 26वें पद पे छलांग मारनी है तो कॉमन डिफरेंस 25 बार जोड़ना पड़ेगा। बोलो हाँ। आप बोलोगे हाँ जी सर, बीच का गैप कितना? 25। सत्ताईस, सत्ताईसवें टर्म में से दूसरा टर्म घटाओगे, कॉमन डिफरेंस कितनी बार आएगा? 27 और 2 का गैप 25 है, 25 बार आएगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। 28वें में से तीसरा टर्म घटाओगे, कॉमन डिफरेंस कितनी बार आएगा? 25 बार आएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर, और यही चलता चला जाएगा। कितनी बार, कितनी संख्याएं? 25 संख्याएं, तो ये होगा मेरे दोस्तों 25 बार। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही। 725 में से 525 घटाएंगे तो 200, ठीक। 25 डी 25 डी 25 डी 25 बार करोगे, 25 को अगर 25 बार जोड़ दिया जाए तो कितना हो जाता है? 625। 25 गुणा 25 625। आप बोलोगे हाँ जी सर, तो 625 डी बराबर 200 है मेरे प्यारे भाई। ये किससे कटेगा? 25 से कट जाएगा, 25 बार, और 25 अट्ठे 208 बार। तो कॉमन डिफरेंस की जो वैल्यू है वो आठ बटे पच्चीस है, और यही सवाल का आंसर है, ए ऑप्शन। इतना बेहतरीन सवाल है, बस आपको ये तो समझना है कि किसी पद से डायरेक्ट अगर आप किसी पद पे कूद रहे हो तो जितने का मेरे दोस्तों अंतर आ रहा है कॉमन डिफरेंस उतनी ही बार जोड़ना पड़ेगा। क्लियर है? समझ में आया? चले दोस्तों ये बताइएगा, यदि किसी समांतर श्रेणी के चौथे पद का 4 गुना 18वें पद के 18 गुने के बराबर है तो 22वां पद ज्ञात करिए। देखो ये आप कहीं भी समांतर श्रेणी पढ़ोगे, चाहे एनसीईआरटी में चाहे हमारी Concept King Book पढ़ोगे, तो ये डायरेक्ट थ्योरम है और इस पे 2 से 3 बार एसएससी में डायरेक्ट सवाल आया है। आपको इस सवाल को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है कि आप सॉल्व करोगे, हर बच्चा इसको सॉल्व कर सकता है अगर वो बनाना शुरू करे, लेकिन डायरेक्ट रिजल्ट आपको पता है, 2-3 बार सवाल आया हुआ है तो आप इसको सेकंड्स में निपटा सकते हैं। अगर किसी भी समांतर श्रेणी के एमथ टर्म का एम गुना, किसी भी समांतर श्रेणी के एमथ टर्म का एम गुना अगर बराबर है एनथ टर्म के एन गुने के, जैसा कि यहां पे बोला गया इस सवाल में दिख भी रहा होगा, किसी भी समांतर श्रेणी के एमवे पद का एम गुना अगर एनवे पद के एन गुने के बराबर है, कभी भी ऐसा दिया गया है, तो आपसे एक ही चीज पूछेगा और कुछ नहीं पूछेगा। एम प्लस एनवा टर्म जो होगा वो हमेशा जीरो होगा, एम प्लस एनवा जो टर्म होगा वो हमेशा जीरो होगा।
क्लियर? ये थ्योरम हमने अपनी किताबों में भी दी है। आप इस सवाल को बनाओगे तो आप में से सारे बच्चे इस सवाल को बना सकते हैं, बस फर्क ये होगा कि एक पेज का सॉल्यूशन जाएगा। ये ठीक है, ये अकेली एक थ्योरम है जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आपको डायरेक्ट याद रखनी है। कंसेप्ट किंग में क्वेश्चन दिया हुआ है, अरे ठीक है भाई। अगर किसी, जैसे यहां पे देखा, किसी समांतर श्रेणी के चौथे पद का चार गुना अठारहवें पद के अठारह गुने के बराबर है, तो बाईसवां पद क्या होगा? चार प्लस अठारह बाईस है, बाईसवां पद जीरो होगा। बस समझ में आया आप सभी लोगों को? कोई तकलीफ नहीं है, कोई समस्या नहीं। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ध्यान से सुनिएगा आप सभी लोग। जी ये बताइएगा बच्चों, लास्ट क्वेश्चन। अरे यदि एक समांतर श्रेणी के 100 पदों का योग 50 है, पहले 200 पदों का योग 90 है, तो श्रेणी के 300 पदों का योग ज्ञात करिए। दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल 2022 का सवाल है और मैं कहूंगा कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का आज तक का जितने भी सवाल पूछे गए उनमें one of the best quality question है। अगर आप इस सवाल को बेसिक से करोगे ए और डी मान के, तो कम से कम आपको पांच मिनट लगेगा इस सवाल को सॉल्व करने में, कम से भी कम पांच मिनट। कि माना पहला टर्म ए है, कॉमन डिफरेंस डी है, पहले सौ टर्म का फॉर्मूला लगाओ, अगले 200 टर्म का फॉर्मूला लगाओ, फिर 300 पदों का योग निकालो, जीवन आपका इसी में निकल जाएगा फॉर्मूला लगाने में। ये सवाल बार बार आता है, मैं इसको पहले से ही करवाता रहता था, है ना, एग्जाम में आने से पहले से ये टाइप में करवाता रहता था। इसकी हमने एक अलग से शॉर्ट्स भी बनाई। बोला है एक समांतर श्रेणी के पहले 100 पदों का योग 50 है। ध्यान सुनेगा, किसी भी समांतर श्रेणी के अगर पहले 100 पदों का योग आप निकालेंगे तो 50 होगा, 50। पहले 200 पदों का योग 90 है, अगर पहले 200 पदों का योग 90 है तो भाई अगले 100 पदों का योग कितना होगा मेरे प्यारे भाई? अगले 100 पदों का योग, तो आप कहोगे सर अगले 100 पदों का योग 40 होगा, क्योंकि 50 प्लस 40 90 है। पहले 100 टर्म का योग 50 है, अगर पहले 200 टर्म का योग है 90 है, तो अगले 100 टर्म का योग 40 होगा ना, 50 प्लस 40 90 है।
समांतर श्रेणी में केवल टर्म में ही कॉमन डिफरेंस नहीं होता, सम में भी कॉमन डिफरेंस होता है। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि अगले 100 टर्म का योग क्या होगा, अगले 100 टर्म का जरा जवाब दो। ये टेक्निक पता है तो ही सवाल जल्दी कर पाओगे। समांतर श्रेणी में केवल टर्म्स जो होते हैं, नंबर ऑफ टर्म्स, केवल उनमें ही कॉमन डिफरेंस नहीं होता, योग में भी होता है। पहले 100 टर्म का योग 50 है, अगले 100 टर्म का 40 है, अगले 100 टर्म का बताओ जरा। तो आप कहोगे सर ये 50 से 40 तो 10 कम हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? तो यहां भी 40 से दोस्तों 10 कम हो जाएगा, यानी कि 30, यानी कि अगले 100 टर्म का योग 30 होगा। ये सवाल भी बन सकता है। अगर सपोज सीजीएल में सवाल डालने लगा और आपसे ये पूछ लेगा बताओ अगले 100 टर्म का योग क्या है, तो आप तुरंत बता दोगे 30। पूछा है 300 पदों का योग, तो पहले 100, अगले 100 और आखिरी के 100, 300 पदों का योग हो गया 50, 40, 90 प्लस 30, 120। इस सवाल का आंसर है डी ऑप्शन। दुनिया में कोई तरीका नहीं जो इससे जल्दी सवाल का आंसर आपको लाए के दिखाए। ठीक, मुझे लगता है कि यह बात सभी बच्चों को आसानी से समझ में आई होगी। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की आपकी सेल्फ प्रैक्टिस के लिए 5-6 क्वेश्चन मैं अलग से सीट में भी दूंगा, उनको आप सॉल्व करिएगा। हम आगे चलेंगे दोस्तों, अब नेक्स्ट इसी में आएगा ना, हाँ, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, हिंदी में लिखेंगे इसको ज्यामितीय श्रेणी, ये थोड़ा और अच्छे से लिखना चाहिए, गुणोत्तर श्रेणी ठीक वर्ड होगा, जीपी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन गुणोत्तर श्रेणी। अब देखिए सबसे ज्यादा पेपर में जो सवाल आते हैं ना बच्चों, वो ap से ही आते हैं, ap के ही क्वेश्चन आते हैं, gp hp के क्वेश्चन ना के बराबर आते हैं, पर जितने भी आते हैं तो मैं, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको वो करवाऊं। ध्यान सुनेगा, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन क्या होती है मेरे दोस्तों, एक ऐसी सीरीज जिसके किन्हीं भी दो लगातार टर्म का रेशियो बराबर रहे। बात सुनना मेरे प्यारे भाई, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में दो लगातार टर्म का क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, डिफरेंस बराबर होता है। यहाँ पे दो लगातार टर्म का रेशियो बराबर होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमने आपके सामने लिखी है एक सीरीज, ये सीरीज का पहला टर्म है, ये सीरीज का दूसरा टर्म है, ये सीरीज का तीसरा टर्म है, ये सीरीज का चौथा टर्म है। आपको दिखाई दे रहा है? आप बोलोगे हाँ सर दिखाई दे रहा। 4 से अगर 12 पे जा रहे हैं तो 3 गुना हो गया है, 12 से 36 पे जा रहे हैं तो 3 गुना हो गया है, 36 से 108 पे जा रहे हैं बच्चों तो 3 गुना हो गया है। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल 3 टाइम्स दिखाई दे रहा है। तो यही, इसी को हम बोलते हैं मेरे प्यार में कॉमन रेशियो, हिंदी में सर्व अनुपात, सामान्य अनुपात। तो अगर आपको कॉमन रेशियो निकालना है तो किसी भी टर्म को उसके पिछले टर्म से भाग देना होगा, T two upon T one. बात समझ में आई? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, कोई तकलीफ नहीं है। फर्स्ट टर्म को हम ए से डिनोट करते हैं मेरे प्यारे भाई, और कॉमन रेशियो जो होगा किसी भी टर्म को, एनथ टर्म को उसके पिछले वाले टर्म से आपको डिवाइड करना है। यस और नो? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल, कोई परेशानी इसमें नहीं है।
ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। अगर मैं आपसे कहूं कि किसी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का पहला टर्म ए है और कॉमन रेशियो आर है तो सीरीज क्या होगी? सुनना, पहला टर्म ए है, कॉमन रेशियो अगर आर है तो मेरे दोस्तों अगला होगा ए गुणा आर। बात समझे? आप बोलोगे हाँ जी सर। फिर अगला क्या आएगा? कॉमन रेशियो आर से गुणा होती जाएगी ना, ए आर में फिर से आर से गुणा करेंगे, ए गुणा आर स्क्वायर, आर से गुणा होती जाएगी, कॉमन रेशियो बराबर होता है गुणोत्तर श्रेणी में। फिर मेरे प्यारे भाई यहां पर हम आर से गुणा करेंगे, ए आर क्यूब, फिर आर से गुणा होगी ए आर क्यूब, और यही सीरीज आगे चलती चली जाएगी। तो मैं आपसे पूछूं इस गुणोत्तर श्रेणी का एनथ टर्म क्या होगा, एनवा पद क्या होगा? जवाब दो। अगर आपके सामने गुणोत्तर श्रेणी है तो इसका एनवा पद क्या होगा? थोड़ा सा लॉजिकली अगर आप सोचोगे तो पता चलेगा कि पहले पद में आर है ही नहीं, आर की पावर जीरो है पहले पद में, लेकिन दूसरे पद में ध्यान से देखोगे तो आर की पावर वन है, तीसरे में आर की पावर दो है, चौथे में आर की पावर तीन है। तो अगर मुझे एनवा पद निकालना है तो उसमें आर की पावर क्या होनी चाहिए? एक कम होनी चाहिए, यानी कि एन माइनस वन। समझ में आया सभी बच्चों को? आप बोलोगे हाँ जी सर। यानी कि किसी भी समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी का ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का जो एनथ टर्म होगा वो ए इंटू आर की पावर एन माइनस वन होगा। ठीक है भाई, सेम ही है, बस कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये सारे फॉर्मूले जो है इस स्टैंडर्ड सीरीज को लिख के ही बनाएंगे, सब कुछ परिभाषा से ही पैदा हुआ है। परिभाषा से ये आया, एग्जाम्पल से ये बनाया, इससे फॉर्मूला आया। तो ये गुणोत्तर श्रेणी के एनथ टर्म का फॉर्मूला है। ठीक है भाई, अगर किसी भी गुणोत्तर श्रेणी में अगर लास्ट टर्म एन है, टी एन है, तो यही हो जाएगा last term, A into R की पावर एन माइनस वन। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर कोई तकलीफ नहीं है, आगे चलेंगे। तो यहां तक ये इसमें हम्म, ये आगे कटिंग नहीं करी क्या? ओके ओके, यहाँ पे है अब ये। ओके चलिए कोई बात नहीं, आगे की पीडीएफ नहीं लग पाई अभी यहाँ पे, आगे ध्यान से सुनना। तो मैंने आपको बताया कि किसी भी समांतर श्रेणी का, गुणोत्तर श्रेणी का जो लास्ट टर्म होता है वो ए इंटू आर की पावर एन माइनस वन होता है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ध्यान सुनेगा, अगर आपको गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योग निकालना है, किसी गुणोत्तर श्रेणी के एन पदों का योग निकालना है एस एन, तो एन पदों का योग कितना होगा मेरे प्यारे में? मैं डायरेक्ट कंसेप्ट लिख रहा हूं, आपको डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूं, प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। ए इंटू R की power n minus one upon r minus one, a into r की power n minus one upon r minus one. बात समझे? किसी भी गुणोत्तर श्रेणी के n पदों के योग का जो फॉर्मूला है a इंटू are की power n minus one upon r minus one. बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सही, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है हमको। नाउ अब एक स्पेशल सीरीज भी बनती है मेरे प्यारे भाई, जिसको आप ध्यान से समझिएगा, infinite GP series. Infinite GP series ध्यान सुनेगा, मतलब एक ऐसी गुणोत्तर श्रेणी जो अनंत तक जाती है। बच्चों एक ऐसी गुणोत्तर श्रेणी जो अनंत तक जाती है। एग्जाम्पल के लिए मेरे प्यारे भाई, जैसे कि एक, एक बटे चार, एक बटे सोलह, एक बटे चौसठ, एक बटे दो सौ छप्पन, और ये आगे चलती जा रही है मेरे दोस्तों अनंत तक। ये इनफाइनाइट जीपी सीरीज। अगर किसी इनफाइनाइट जीपी सीरीज के, ध्यान सुनेगा, अगर कॉमन रेशियो मेरे प्यारे भाई एक से बड़ा है, कॉमन रेशियो एक से बड़ा है, तो इनफाइनाइट जीपी सीरीज के अनंत पदों का योग जो होगा वो अनंत होगा। समझ में आया? लेकिन अगर किसी कोई गुणोत्तर श्रेणी ऐसी है जो अनंत पदों की है, उसका कॉमन रेशियो अगर एक से छोटा है तो उसके अनंत पदों का जो योग होगा वो ए बटे वन माइनस are होगा। डायरेक्ट कंसेप्ट है, आपको ध्यान रखना है। ठीक है भाई।
अगर किसी गुणोत्तर श्रेणी में अनंत पद हैं तो अगर कॉमन रेशियो एक से बड़ा है तो अनंत पदों का योग इनफाइनाइट होगा, लेकिन अगर कॉमन रेशियो एक से छोटा है तो अनंत पदों का जो योग होगा वो ए बटे वन माइनस are होगा। अब आपको समझ ही नहीं आया ये बात क्या है, ध्यान सुनेगा मेरे दोस्तों। जैसे मैं आपसे कहता हूं एक गुणोत्तर श्रेणी एक, तीन, नौ, सत्ताईस, इक्यासी और ये आगे तक जाती जा रही है, अनंत पदों तक है, बताओ इसका योग क्या होगा? तो आप कहोगे सर ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन तीन से गुणा हो रही है, एक में तीन से गुणा होगी, तीन से नौ में तीन से गुणा होगी, नौ से सत्ताईस में तीन से गुणा होगी, सत्ताईस से इक्यासी में तीन से गुणा होगी। अगर आप इसके अनंत पदों का योग निकालेंगे, एक में तीन जोड़ेंगे चार, चार में नौ जोड़ेंगे तेरह, तेरह में सत्ताईस जोड़ेंगे चालीस, चालीस में इक्यासी जोड़ेंगे एक सौ इक्कीस, तो बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, अनंत तक आप इसको जोड़ेंगे तो बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, कभी रुकेगा नहीं। तो कॉमन रेशियो अगर एक से बड़ा हो गया और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन एग्जांपल के लिए मैंने आपको समझा इनफाइनाइट तक जा रही है, तो उसके अनंत पदों का योग इनफाइनाइट होगा। आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सही बात समझ में आ गई। लेकिन अगर कोई ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन ऐसी है कि उसका कॉमन रेशियो एक से छोटा है, जैसे मैंने अभी एग्जांपल लिया वन, एक बटे चार, एक बटे सोलह, एक बटे चौसठ, इस तरीके से, और ये कहां तक जा रही है मेरे दोस्तों, ये अनंत तक जा रही है। बात समझिए, आप बोलोगे हाँ जी सर। यहां कॉमन रेशियो क्या है, एक से छोटा है, एक बटे चार, देखो वन से एक बटे चार हो गया, एक बटे चार की एक बटे चार में गुणा करी एक बटे सोलह, एक बटे सोलह की एक बटे चौसठ में गुणा करी, एक बटे सोलह की एक बटे चार में गुणा करी एक बटे चौसठ, तो कॉमन रेशियो एक बटे चार है और फर्स्ट टर्म यहां पे वन है, तो इस सीरीज के अनंत पदों का योग निकाला जा सकता है। तो इस गुणोत्तर श्रेणी के अनंत पदों का योग अगर मैं आपसे निकालने के लिए कहूं तो क्या आएगा इस सीरीज के अनंत पदों का योग? तो आप कहोगे सर फर्स्ट टर्म है ए, कॉमन रेशियो कितना है एक बटे चार, तो वन माइनस एक बटे चार, वन माइनस एक बटे चार कितना होगा तीन बटे चार, तीन बटे चार जब ऊपर चला जाएगा तो चार बटे तीन आएगा। तो दो अलग अलग केस यहां पर बनते हैं। कॉमन रेशियो एक से बड़ा है सम अनंत हो जाएगा, कॉमन रेशियो एक से छोटा है sum a upon one minus r होगा। समझ में आया? कोई तकलीफ नहीं इसमें, चलेगा। ध्यान से सुनेगा मेरे दोस्तों, मैं आपको इस पे क्वेश्चन करवाऊंगा, ये वाला आप मुझे जरा बताइएगा। सवाल आपको बड़ा अटपटा सा लग रहा होगा, लेकिन this is one of the best question of GP जो डायरेक्ट पेपर में आता है। बत्तीस गुणा बत्तीस की पावर एक बटा छह गुणा बत्तीस की पावर एक बटा छत्तीस गुणा डॉट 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 इनफाइनाइट। सवाल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये शर्ट्स करनी का भी सवाल है और सवाल gp का भी है। बताइए, ये सबसे आसान है। बताइए बच्चों, देखिए आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि गुणा में पावर जुड़ जाती है। मैं अगर आपसे कहूं ए की पावर m गुणा ए की पावर n, आप बताओ तो क्या होता है, पावर जुड़ जाएंगे, ए की पावर m plus N, यही है। यहां पर भी तो बेस सबका बत्तीस है, सभी का सेम बत्तीस है, ये बत्तीस की पावर एक है तो गुणा में पावर जुड़ जाएंगी, तो बत्तीस की पावर कितना हो जाएगा बच्चों, वन प्लस एक बटा छह प्लस एक बटा छत्तीस plus dot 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 infinite तक बच्चे चलता चला जाएगा, यही होगा। सवाल इतना लिख देता तो सारी दुनिया कर लेती, लेकिन ऐसे लिख दिया तो आपको डर लगने लग गया, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। और आप अच्छी तरीके से जानते हैं मेरे प्यारे भाई कि ये क्या है बच्चों, यही तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है अनंत टर्म का। और यहाँ पे कॉमन रेशियो क्या है, एक से छोटा है, तो इसका सम आसानी से निकाला जा सकता है। इसका सम क्या होगा मेरे दोस्तों, फर्स्ट टर्म है वन, कॉमन रेशियो कितना है बच्चों, एक बटा छह, एक बटे छह से गुणा हो रही है ना, एक बटे छह से गुणा, एक बटे छह की एक बटे छह में गुणा एक बटे छत्तीस, तो कॉमन रेशियो यहाँ पे एक बटे छह है, तो सम कितना आ जाएगा इनफाइनाइट टर्म का, a upon one minus r. अच्छा बताओ वन माइनस एक बटे छह क्या होता है, पांच बटे छह, पांच बटे छह जब ऊपर चला जाएगा तो छह बटे पांच हो जाएगा। बोलो बात समझ में आ गई? तो यानी कि ये हो गया मेरे दोस्तों बत्तीस की पावर छह बटे पांच। आप बोलोगे हाँ जी सर ये मुझे निकालना है। क्लियर? कोई समस्या? आप बोलोगे जी सर कोई भी समस्या नहीं है। और आप जानते हैं मेरे दोस्तों कि बत्तीस जो होता है वो दो की पावर पांच होता है दोस्तों, यानी कि बत्तीस का अगर आप फिफ्थ रूट लोगे, बत्तीस की पावर एक बटे पांच करोगे तो दो आता है। ये तो जानकारी होनी चाहिए, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस। तो बत्तीस की पावर छह बटे पांच का मतलब भाई ये होता है, अगर आपको ना पता हो कि बत्तीस की पावर एक बटे पांच, फिर उसकी भी होल पावर छह करनी है। बत्तीस की पावर एक बटे पांच तो दो है, दो की पावर छह यानी कि चौसठ, तो सिक्सटी फोर इस सवाल का आंसर है। हालांकि आपको इतना अंदाजा होना चाहिए था कि अगर बेस बत्तीस है तो दो से मिलता जुलता ही आंसर आएगा, दो की पावर में ही आंसर आएगा। दो की पावर में केवल एक ही ऑप्शन था, डी। समझ में आया? बताइए बताइए बताइए, यस सर नो जवाब दो। जी नेक्स्ट और लास्ट कंसेप्ट आपको समझाऊंगा, नेक्स्ट और लास्ट, ध्यान से सुनेगा और बड़े प्यार से समझिएगा। अगर आपने बात समझ ली तो आपकी जिंदगी स्वर्ग है। अगर आपके पास दो पॉजिटिव संख्याएं हैं ए और बी, अगर मेरे दोस्तों आपके पास दो धनात्मक संख्याएं हैं ए और बी, दो पॉजिटिव नंबर्स हैं ए एंड बी, तो मैं आपसे पूछ, मैं आपसे कहूं कि इनका अर्थमेटिक मीन निकालो, यानी कि समांतर माध्य है। अब हमने अर्थमेटिक मीन में आपसे इनका निकालने के लिए कहूं तो क्या होगा, जवाब दीजिएगा। अर्थमेटिक मीन को हिंदी में कहते समांतर माध्य है। अगर दो संख्याओं का समांतर माध्य आपको निकालना है तो जोड़ के आधा कर दो, ए प्लस बी बटे दो। बच्चों मैं आपसे कहूं कि दो पॉजिटिव नंबर आपके पास हैं ए और बी, आपको उनका ज्योमेट्रिक मीन निकालना है मेरे प्यारे भाई, ज्योमेट्रिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन। क्या हुआ भाई, साउंड नहीं आ रही क्या? एक सेकेंड मैं बंद कर रहा हूं चार्जेस के। दोस्तों अब साउंड आ रही है क्या, चेक करना। हेलो बच तो क्लियर है ना, आप सही है। देखिए अगर आपके पास दो नहीं आ रही, क्या हो गया भाई हमारे इसमें, ठीक हो गया, बच्चे कह रहे ठीक हो गया। अगर आपके पास दो संख्याएं ए और बी हैं तो उनका जो ज्योमेट्रिक मीन होगा वो कैसे निकालेंगे, under root of A B, under root of A B. आप बोलोगे हाँ जी सर। और अगर मेरे दोस्तों दो संख्याएं ए और बी हैं, हम आपसे उनका हार्मोनिक मीन निकालने के लिए कहें, हारात्मक माध्य हार्मोनिक मीन, तो बच्चों ये होता है twice of A B bracket में A plus B, twice of A B bracket में ए प्लस बी। आप बोलोगे जी सर। अर्थमेटिक मीन को शॉर्ट में ए एम कहते हैं, शॉर्ट में, ठीक है। ज्योमेट्रिक मीन को हम शॉर्ट में जी एम कह देते हैं बच्चों। हार्मोनिक मीन को हम शॉर्ट में एच एम कहते हैं, हार्मोनिक मीन को एच एम। और दुनिया में कोई भी आपके पास पॉजिटिव नंबर हैं, अर्थमेटिक मीन उनका सबसे बड़ा होगा। अर्थमेटिक मीन हमेशा ज्योमेट्रिक मीन से बड़ा होता है और ज्योमेट्रिक मीन हमेशा हार्मोनिक मीन, हरात्मक माध्य से बड़ा होता है। ये तो बहुत बेसिक सी बातें बताई, आप जानते भी होंगे, लेकिन लेटेस्ट जो सवाल आया है वो इससे एक स्टेप आगे है, ध्यान सुनेगा भाई। ये अर्थमेटिक मीन है और ये हार्मोनिक मीन है।
बच्चों अगर मैं अर्थ, दो संख्याओं के अर्थमेटिक मीन और हार्मोनिक मीन की गुणा करूं तो आप मुझे बताओ गुणा करके क्या आएगा, जरा गुणा करो। तो अर्थमेटिक मीन दो संख्याएं हैं, पॉजिटिव संख्याएं होनी चाहिए, ए प्लस बी बटे दो, हार्मोनिक मीन हो जाएगा मेरे दोस्तों two A B upon A plus B. आप बोलोगे हाँ जी sir two A B upon A plus B, यही होगा बच्चा पार्टी। आप बोलोगे जी sir Oscar goes to you. A plus B से ए प्लस बी कट गया, दो से आपका दो कट गया। बच्चों बचा क्या, ए बी बच गया, ए बी, ए बी बच गया। आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर ए बी को ध्यान से देखें तो ए बी जो है वो रूट ए बी का होल स्क्वायर है। ए बी क्या है, अंडर रूट ए बी का होल स्क्वायर। और आप में से हर कोई जानता है कि रूट ए बी का मतलब है ज्योमेट्रिक मीन, रूट ए बी का मतलब है ज्योमेट्रिक मीन, गुणोत्तर माध्य, ज्योमेट्रिक मीन का होल स्क्वायर। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं। यानी कि कंसेप्ट ये है कि दो संख्याओं का अर्थमेटिक मीन गुणा हार्मोनिक मीन बराबर होता है ज्योमेट्रिक मीन का होल स्क्वायर। यस और नो? ठीक है भाई, बिल्कुल लेटेस्ट मैं आपको सवाल करवाऊंगा, प्यार से आप मुझे करके बताइएगा ध्यान से। सवाल है बच्चों आपके सामने 27, बोला है दो संख्याओं का हार्मोनिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन 10 और 12 है। दो संख्याओं का हार्मोनिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन 10 और 12 है, उनका समांतर माध्य क्या है, उनका अर्थमेटिक मीन क्या है। तो अगर किसी बच्चे को डायरेक्ट कंसेप्ट पता है मेरे दोस्तों कि arithmetic mean into harmonic mean जो कि 10 दिया है बराबर होगा ज्योमेट्रिक मीन गुणोत्तर माध्य 12 का होल स्क्वायर। 12 का होल स्क्वायर 144 होता है, 144 को आप 10 से भाग देंगे तो 14.4 आएगा इस सवाल का आंसर, 14.4, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही उत्तर है। यार अब भी क्यों गलती कर रहे हो तुम कुछ, जब आपके पास केवल फॉर्मूला है, वैल्यू आपको रखनी है, तो अगर पांचवी क्लास के बच्चों को भी सिखा दे वो भी कर लेगा। कम से कम फॉर्मूले में वैल्यू तो सही रख के आप कैलकुलेट कर सकते हैं। रूट 120 बता रहे हैं लियाकत, ऐसे थोड़ा ना चलेगा। ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे बच्चों, एक सवाल मैं आपको और करवाऊंगा, ये बनाइएगा इसी पे। सीडीएस 2020 के पेपर का पूछा हुआ बड़ा बेसिक सा सवाल बनाओ। बोला है दो संख्याओं का योग एस है और गुणनफल पी है, प्रोडक्ट पी है, तो इनका हार्मोनिक मीन क्या है। अभी अभी मैंने आपको समझाया कि हार्मोनिक मीन जो होता है दो संख्याओं का बच्चों वो होता है two A B upon A plus B, two A B upon A plus B, यही होता है। सवाल में साफ साफ बोला है कि दो संख्याओं का गुणनफल पी है, तो यानी कि ए गुणा पी आपको पी दिया है। दो संख्याओं का योग एस है, यानी कि ए प्लस बी आपको एस दिया है, तो हार्मोनिक मीन कितना हो जाएगा, टू पी अपॉन एस।
अब सीडीएस जैसे एग्जाम में डायरेक्ट सवाल आते हैं मेरे प्यारे भाई, ठीक। एक लास्ट होमवर्क बिल्कुल लेटेस्ट सीएचएसएल के पेपर का मैं आपके लिए दे रहा हूं, लेटेस्ट। आप जानते हैं कि एग्जामिनर की आजकल फितरत है कि एक चैप्टर में, एक सवाल में दो तीन चैप्टर को मिक्स कर देता है। बोला है एक्स और वाई का समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य आठ और थ्री रूट सेवन है, x cube plus y cube बताओ। एल्जेब्रा भी है और number system भी है। दो संख्याएं हैं एक्स और वाई, उनका अर्थमेटिक मीन आठ है, ज्योमेट्रिक मीन थ्री रूट सेवन है। तो आपसे पूछा है x cube plus y cube का मान क्या होगा। अच्छा, कितने बच्चे इस सवाल को कर पाएंगे? कर लेंगे? हालांकि इस सवाल में कुछ है नहीं। अर्थमेटिक मीन क्या होता है मेरे दोस्तों? एक तरीके से एवरेज होता है। एवरेज मतलब जोड़ के आधा करना। ज्योमेट्रिक मीन है थ्री रूट सेवन। अच्छा, थ्री रूट सेवन को आप ऐसे लिख सकते हो अंडर रूट नौ गुणा सेवन, नौ गुणा सेवन आप ऐसे लिख सकते हो। तीन को अगर नौ अंदर ले जाओगे नौ गुणा सेवन। अब नौ और सेवन को मैं देखते ही समझ गया कि जिन संख्याओं के बारे में बात हो रही है वो नौ और सात ही है। देखो नौ और सात का ज्योमेट्रिक मीन निकालोगे तो यही आएगा मेरे प्यारे भाई अंडर रूट नौ गुणा सात। और नौ और सात का अर्थमेटिक मीन निकालोगे तो कितना आएगा, नौ प्लस सात बटे दो, सोलह बटे दो आठ। तो जस्ट एक खेल ऑफ ऑब्जर्वेशन, केवल ऑब्जर्वेशन का खेल था। एग्जामिनर बहुत ज्यादा चालाक नहीं है बच्चों, अगर आप इसको ऑब्जर्व कर लोगे तो वो बच्चों की तरह लिखना भूल जी, माना संख्याएं एक्स और वाई हैं, एक्स प्लस वाई बटे दो बराबर आठ, रूट एक्स वाई बराबर थ्री रूट सेवन, स्क्वायर करने पर दूसरी इक्वेशन में रखने पर वो सब भूल जाओ। जस्ट थिंक लॉजिकली, ठीक है भाई। जब मुझे रूट ए बी दिखाई दे रहा है, अर्थमेटिक मीन आठ है तो संख्याओं का योग सोलह होना चाहिए, और नौ सात सोलह दिख रहा है तो संख्या नौ और सात होगी। X cube plus y cube पूछा है, नौ का क्यूब सात सौ उनतीस प्लस सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस, तो एंड में दो आएगा, ये आंसर है एक हजार बहत्तर, खत्म, ठीक है ना। चलो तो ये, हाँ ये सारे थे मेरे दोस्तों क्वेश्चन जो एग्जाम में लेटेस्ट पूछे गए हैं, आपके एग्जाम के रेलेवेंट हैं। इनकी सॉल्यूशन की पीडीएफ में टेलीग्राम पे डाल दूंगा, और ठीक है पीडीएफ ही डाल देंगे। उस पीडीएफ में आपकी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए दस बारह क्वेश्चन और दिए गए हैं, उनको आप खुद से ट्राई करिएगा। सारी थ्योरी मैंने आपको अच्छे से समझा दी है। अगर आपको ये लेक्चर समझ में आया है, पसंद आया और आप इस तरीके से इस सीरीज को जारी रखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करो और कमेंट्स जरूर करें, ठीक है ना।
और दोबारा कल सुबह आना ना भूले, ठीक है, मॉर्निंग में 10 बजे, ठीक है, एक नए कंसेप्ट के साथ। ओके, आप मुझे कमेंट्स, आप कौन सा कंसेप्ट सीखना चाहते हैं आप मुझे कमेंट्स में बता भी सकते हैं, ठीक है। वीडियो खत्म होने के बाद आप अपनी राय जरूर दिया करें कमेंट में, ठीक है, कि बहुत ही हेक्टिक शेड्यूल निकाल के मैं यूट्यूब पे आता हूं कि 7-8 घंटे पढ़ाने के बाद शरीर में ताकत बचती नहीं है कि यूट्यूब पे समय निकल पाए, पर फिर भी मैं आता हूं आप लोगों के लिए, तो कुछ ना कुछ तो मुझे आप लोगों से चाहिए अप्रिसिएशन, ठीक है भाई।